नमस्कार दोस्तों, मैं इंद्रजीत। आप सबका मेरिट सूची आ चुकी है। आशा करते हैं आप सभी ने अपना सूची में नाम देखा होगा। जिनका सूची में नाम है उन सभी को बहुत बहुत बधाई, और जिनका नाम नहीं है वे चिंता ना करें, परीक्षाएं होती रहेगी, ज़िंदगी भी एक परीक्षा की तरह है, है ना। तो उसमें टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं है। आने वाले भविष्य में आप और भी अच्छा कर सकते हैं, कहीं कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है। तो चलिए, जिनका सिलेक्शन हुआ है उनकी अब काउंसलिंग होने वाली है। तो काउंसलिंग के लिए जो नोटिफिकेशन है उसके बारे में हम चर्चा करेंगे, किस प्रकार काउंसलिंग होगी, और इस पूरे वीडियो में हम जानेंगे कि कैसे आपको काउंसलिंग प्रक्रिया को पूर्ण करना है, ठीक है फ्रेंड्स। तो चलिए, आप पीडीएफ देख पा रहे हैं जिसमें लिखा हुआ है राजीव गांधी प्रयास विद्यालय की कक्षा नौवीं सत्र दो हज़ार तेईस चौबीस में प्रवेश हेतु आयोजित प्राचन्य परीक्षा दिनांक तीस चार दो हज़ार तेईस में काउंसलिंग हेतु चयनित विद्यार्थियों की सूची प्रेषण बाबत। तो चलिए इसमें हम समझेंगे। देखिएगा, सबसे पहले हम बात करने वाले हैं अनुसूचित जाति अर्थात एससी बालक और कन्या दोनों का जो काउंसलिंग का समय है और डेट, ये मैं आपको बताने जा रहा हूँ। तो इनका है पाँच छः दो हज़ार तेईस अर्थात पाँच जून को प्रातः दस बजे से पाँच बजे तक इनका काउंसलिंग है। और काउंसलिंग का जो स्थान रहेगा वो है प्रयास कन्या आवासीय विद्यालय गुढ़ियारी, जिला रायपुर। अर्थात आपको रायपुर प्रयास में जाना है, वहीं काउंसलिंग होती है अधिकतर। फिर नेक्स्ट है आपका अनुसूचित जनजाति एसटी तथा विशेष रूप से कमजोर जनजाति समूह पीवीटीजी के बालक, केवल बालकों के लिए है ना, एसटी के लिए भी और पीवीटीजी के लिए भी। तो इनका है छः जून को है प्रातः दस बजे से लेकर पाँच बजे तक, स्थान वही है प्रयास आवासीय विद्यालय गुढ़ियारी। इनके बाद है अनुसूचित जनजाति एसटी तथा विशेष रूप से कमजोर जनजाति समूह पीवीटीजी के कन्या। तो चाहे एसटी के हो चाहे पीवीटीजी के हैं, जो कन्या हैं जिनका सिलेक्शन हुआ है उनका काउंसलिंग होना है सात जून दो हज़ार तेईस को प्रातः दस बजे से शाम पाँच बजे तक काउंसलिंग होगा, ठीक है। इसके बाद है अन्य पिछड़ा वर्ग, इसमें बालक और कन्या दोनों के लिए है। आठ जून को होगा, समय वही रहेगा दस बजे से पाँच बजे तक और स्थान भी वही रहेगा, प्रयास कन्या आवासीय विद्यालय गुढ़ियारी। इसके बाद हम बात करेंगे जनरल की। तो सामान्य वर्ग के जो बच्चे, चाहे वो बालक हैं या कन्या हैं, जिनका सिलेक्शन हुआ है, उनका काउंसलिंग होगा नौ जून को प्रातः दस बजे से संध्या शाम पाँच बजे तक। ठीक है, स्थान वही रहेगा। अब इसमें हम लोग बेहद इम्पोर्टेंट चीज़ समझते हैं। देखिए लिखा हुआ है यहाँ, काउंसलिंग हेतु चयनित विद्यार्थियों के प्रवेश से संबंधित किसी भी प्रकार की दावा आपत्ति उल्लेखित तिथि को, अर्थात जिस दिन आपका काउंसलिंग है उस दिन आप प्रातः दस बजे से ग्यारह बजे तक प्राप्त किए जाएंगे। अर्थात आपको पहले पहुंच जाना है। दस से ग्यारह बजे तक यदि आपको कोई डाउट है या रैंकिंग में कुछ प्रॉब्लम है तो आप वहां अपना जो भी प्रॉब्लम रहेगा उसको सॉर्ट आउट करा सकते हैं। उसके पश्चात बारह बजे से निराकरण के पश्चात, है ना, निराकरण पहले होगा जो भी प्रॉब्लम रहेगा उसको, है ना, तो बारह बजे से लगभग ये काउंसलिंग की जो प्रक्रिया है वो स्टार्ट हो जाएगी। दस से ग्यारह आपको जो भी प्रॉब्लम है वहाँ आप डिस्कस कर लेंगे और ग्यारह बजे के बाद एक घंटा का पूरा समय रहेगा निराकरण के लिए और बारह बजे से काउंसलिंग की जो प्रक्रिया है वो स्टार्ट हो जाएगी। लेकिन मैं आप सभी को कहना चाहूँगा कि दस बजे का जो प्रोग्राम है तो कृपया आप दस बजे तक वहाँ पहुँच ही जाइए, है ना। जो बच्चे बहुत दूर के हैं, जैसे सुदूर अंचल क्षेत्रों से जो बच्चे आते हैं, उन सभी बच्चों और उनके पेरेंट्स से भी मेरा निवेदन है कि यदि आपकी व्यवस्था नहीं हो पा रही है तो ज़रूर आप एक दिन पहले से ही जाके वहाँ रह सकते हैं, क्योंकि मैंने कई बार देखा है, है ना, कि जो बच्चे अच्छा अंक तो लाए हैं लेकिन उनका प्रयास में सिलेक्शन नहीं हो पाता रायपुर में। उसका रीज़न यही है क्योंकि वे समय में नहीं पहुंचते हैं काउंसलिंग के लिए। तो जब आप काउंसलिंग के लिए टाइम में नहीं पहुंचेंगे तो देखिएगा कि आपका जो सीट है वो भर चुका रहेगा और आपको दूसरे प्रयास आवासीय विद्यालय में ही सिलेक्शन लिस्ट में आपका नाम आएगा। ठीक है, तो आप काउंसलिंग कराते समय ये सब चीज़ें ध्यान देंगे। इसके पश्चात मैंने आवश्यक दस्तावेज भी आपको कई बार बताए हैं, पुनः एक बार और बता देता हूँ काउंसलिंग के समय क्या-क्या चीज़ लगेगा आपको। ठीक है, देखें, काउंसलिंग के समय अनिवार्य रूप से प्रस्तुत किए जाने वाले दस्तावेज अभिलेखों की सूची। सर्वप्रथम आपको लगेगा छत्तीसगढ़ राज्य के निवासी होने का सक्षम राजस्व अधिकारी द्वारा जाति निवास प्रमाण पत्र। इसके बाद है समक्ष राजस्व अधिकारी द्वारा जाति स्थायी स्थायी जाति प्रमाण पत्र। इसके बाद है आपका एट्थ क्लास का जो आपका पास आउट वाला सर्टिफिकेट है वो लगेगा। यदि आप नक्सल प्रभावित क्षेत्र से हैं या सीधे उससे प्रभावित हैं तो आपको ज़िले के पुलिस अधीक्षक द्वारा जारी प्रमाण पत्र लगेगा, जिसको मैंने पिछले वीडियो में बताया था आपको। कई बच्चे मुझे कमेंट्स कर रहे थे, सर वो पीडीएफ कहाँ से जुटाए हम? तो वो ऑफिशियल जो वेबसाइट है सी जी ट्राइबल डॉट इन, उसमें भी मिल जाएगा आपको, है ना। कंडिका एक दो तीन का भी वहीं से मिल जाएगा, या फिर आप जो एकलव्य का वेबसाइट है वहाँ से भी आपको ये प्राप्त हो जाएगा। और एकलव्य नहीं मिलेगा तो हंड्रेड परसेंट आप देखिएगा सी जी ट्राइबल डॉट इन में आपको मिल ही जाएगा, ठीक है। और यदि प्रॉब्लम होगा तो आप ज़रूर मुझे बताइएगा, है ना, क्योंकि यदि पीडीएफ आपको नहीं मिल पा रहा है तो फिर समस्या हो सकता है, क्योंकि आपको कंडिका एक दो तीन जहाँ भी आप अध्ययनरत हैं उसके लिए आपको प्रमाण पत्र लगेंगे, ठीक है। इसके बाद है आपका शाला स्थानांतरण प्रमाण पत्र या शाला छोड़ने का प्रमाण पत्र अर्थात टीसी। इसके पश्चात है विद्यार्थी की मेडिकल बोर्ड द्वारा जारी चिकित्सा प्रमाण पत्र, साथ ही साथ सिकल सेल जांच का प्रमाण पत्र, ठीक है। तो ये सभी डॉक्यूमेंट्स आपको लगेंगे वेरिफिकेशन के टाइम में, काउंसलिंग के समय, तो आप सभी इसको लेके जाएंगे, है ना। और कोई प्रॉब्लम हो तो मुझे बताएंगे, ठीक है फ्रेंड्स। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो पर। Thank you so much listening and watching my video.